vector. तो vector पढ़ने से पहले हमको vector का सिग्निफिकेंस जानना चाहिए कि vector का सिग्निफिकेंस क्या है, क्यों पढ़ रहे हैं vector. तो सिग्निफिकेंस को समझने के लिए हम आपके सामने एक स्टोरी रखते हैं, जिससे कि आप आसानी से रियलाइज कर सकें कि हम vector पढ़ते क्यों। सपोज करो कि एक बिल्डिंग है और इस बिल्डिंग के टॉप पे एक लड़का खड़ा है ए, और इसके ठीक बगल में एक और लड़का खड़ा है बी। ऑब्वियसली बी जो है ए का दोस्त होगा। एक तीसरा कोई भी आदमी, तीसरा आदमी, इसका नाम हम सी बोल दे रहे हैं, ये इस बिल्डिंग के बगल से एक सड़क जा रही है, उस सड़क से गुजर रहा है इधर। ये अचानक क्या देखता है सी कि ए जो है छत से गिर गया और छत से गिरने से इसकी मौत हो गई, ए की मौत हो गई। तो ऑब्वियस है इसके मौत का सबसे अधिक जिम्मेदार किसको माना जाएगा? बी को। और चश्मदीद गवाह कौन है? सी। पूरी घटना को देख रहा है कौन? सी देख रहा है। अब क्या हुआ कि सी को कोर्ट में गवाही के लिए बुलाया गया, जज के सामने पेश किया गया। सी क्या बोलता है जज को कि हां हम ये देखे हैं कि बी ए के ऊपर फोर्स लगा रहा था। सी बोलता है कि हम ये देखे हैं कि बी जो है ए के ऊपर फोर्स लगाया। तो क्या इस स्टेटमेंट के बेसिस पे बी को मौत की सजा सुना देनी चाहिए? क्योंकि भाई अगर ये इसका, इसका अगर इसके मारने में हाथ है फिर तो मौत की सजा होगी। क्या हो सकता है? तो यहां पर दो संभावना है। एक संभावना तो यह है कि ये इसको धक्का दे दिया और ये गिर के मर गया, तब तो इसको फांसी होना चाहिए बिल्कुल। लेकिन यह भी तो हो सकता है कि इस ए का एग्जाम में नंबर कम आए हो, ये खुद में फ्रस्ट्रेट हो और बी और ये आत्महत्या करने का प्रयास कर रहा हो और बी उसको बचाने के लिए फोर्स लगाए, बचाने के लिए फोर्स लगाए।
तो उस केस में अगर जज इसको फांसी सुना देता है तो एक निर्दोष आदमी जो कि बचाने का प्रयास कर रहा था उसको फांसी हो गया। तो यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट मिसिंग है जिसके कारण एक निर्दोष आदमी को भी फांसी हो सकता है? तो वो स्टेटमेंट है डायरेक्शन। यानी फोर्स तो लगा रहा है, लेकिन इसने ये नहीं बताया कि फोर्स किस डायरेक्शन में लगा रहा है। अगर फोर्स उसको धक्का देने के लिए लगाया इस डायरेक्शन में तब तो दोषी है, लेकिन अगर उसको बचाने के लिए फोर्स लगाया तो ये बिल्कुल निर्दोष है। यानी यहाँ पर इस पूरे स्टेटमेंट में डायरेक्शन मिसिंग है। यानी डायरेक्शन का हमारे लाइफ में कितना इंपॉर्टेंट रोल है कि एक डायरेक्शन मिसिंग होने से एक निर्दोष आदमी भी फांसी पे चढ़ सकता है। तो डायरेक्शन का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो इस पूरे चैप्टर में डायरेक्शन का रोल क्या है इसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है।